हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल अन्नू टिटोरियल्स आज के इस वीडियो में हम आपको रेडिमेट बलाउज की फिटिंग करना सिखाएंगे तो देखो फ्रेंड्स जैसे कि हम मार्केट से बलाउज खरीद के लाते हैं उसकी फिटिंग परफेक्ट नह हम आती है तो उसकी परफेक्ट फिटिंग हम घर पर कैसे करें जिससे कि हमारे विलाउज की जो फिटिंग है वो परफेक्ट हमारे नाप की अनुशार आ सके तो आईए वीडियो सुरू करते हैं और आप वीडियो को पूरा देखें स्टेप बाई स्टेप कहीं से इसकिप ना करें ताकि आप जिससे कि आपकी समझ में पूरी तरीके से आ सके अगर आपने कोई स्टेप छोड़ दिया तो आपकी समझ में बलाउज की फिटिंग है वो बिलकुल परफेक्ट नहीं आएगी तो देखो सबसे पहले हम इस बलाउज को उल्टा करते हैं उसके बाद का जो बोड़ी का मेजरमेंट है उसका निशान लगाएंगे उसके हिसाब से हम इसकी फिटिंग करेंगे तो फ्रेंट्स देखिए यह बलाउज मेंने उल्टा कर दिया और इसमें यह जो बाजू लगी ही है इन बाजूओं को में यहां से उदेड रही हूं इसमें बाजू भ देखिए यह बौर बाजूब पडS देखिए इस लंटे बलाउज में जो सिलाइ लगी हूई है 38 इंच के बलाउज की सिलाई है और इसको हमें 35 इंच का बलाउज बना के परफेक्ट करना एज तो देखो यहां पे दोनों साइड से पौन-पौन इंच पर निशान लगाना तो देखो यहां पर मैं निशान लगा रही है और उसी के इसाब से इस पर सिलाई लगानी है तो यहां पर मैंने यह निशान लगा दिया है अब इस निशान को यहां से इस तरह से सीधा करना है देखिए ये इस बलाओज में जो लगी हुई सिलाई है वो शिलाई दिखाई दे रही है आपको और ये मेने यहाँ पे इसके नाप के इसाब से यहाँ पे मैंने निशान लगाया है इसी निशान पर मैं इसकी सिलाई लगाऊंगी फ्रंट वाले परदे में तो आपको इतना ही निशान लगाना है यह बलाउज है हमारा बैक होकवाला है तो देखो फिर आपको बलाउज को उल्टा करके यहां पर इसकी पेटी है उसका नाप लेना है इसकी पेटी हमें कंपलीट करनी है 30 इंच की और इसकी पेटी है देखो इस व्लाउज में इसकी पेटी 34 इंच की है तो इसमें से भी हमें दो इंच गटाना है तो यह ती सिंच की करनी है दोनों शाइड में यां पे हम इसमें चुन्नट लगा देंगे एक एक इंच की दोनों शाइड में बराबर बराबर पर चुन्नट लगानी है जिसे कि हमारी इसकी पेटी की साइज है वो भी एकदम परफेक्ट आ जाएगी बस आपको इतना ही निशान लगाना है फिर आपको इसकी सिलाई करनी है तो वो शिलाई हम कैसे करेंगे तो आईए वो भी मैं आपको समझाती हूँ तो फ्रेंड्स देखिए बलाउज की फिटिंग के साथ मैं इसकी इसमें बाजू भी जॉइंट करूंगी और इन बाजू को जॉइंट करने का तरीखा भी मैं आपको समझाऊंगी तो आईए हम मैं इसकी सिलाई करके आपको दिखाती हूँ तो देखिए friends यह मैंने आस्तिन काट कर complete कर लिए हैं अगर आप आस्तिन की cutting की वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो की link इस वीडियो के description में आपको मिल जाएगी देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है वो मैं आपको समझा रही हैं तो देखो साइड में जो दोनों शिलाई लगी हुई है उन शिलाई को थोड़ा थोड़ा सा उदेड़ना है दोनों साइड से तो देखो मैंने यहां से यहां से तक इस सिलाई को अटा दिया है इसी तरह से दूसरी साइड में भी शिलाई को अटाना है तो यहां से भी मैंने शिलाई को अटा दिया है अब इस दोनों साइड में हम बाजू को जोइंट करेंगे देखो सबसे पहले बाजू को इस तरह से फोल्ड करके बीचा बीच में एक कट लगाना है जिसे कि हमारी बाजू इदर उदर नहीं निकले देखो यहां ने बीच में कट लगा दिया है और अब इस कट को यहाँ से इस तरह से नाप करेंगे कि अमारी बाजू अंगी सब्सक्राइब करता है CEPH कुछ नाना पर है जिसरे हमारी बाजू इदर उधर नहीं कर देंका तो मैं唱 इस तरह इस तरह है और टा रहाए आए और मोडस्नलेट के-犯े जोן्ट करने के लिए यह सीधी साइड में शिलाई लगाना है तो देखो बाजु को इस तरह से पहले नीचे रखना है फिर उपर की साइड में बलाउज को रखना है और इस तरह से इस पर इसके बिलकुल यहां पर शिलाई लगानी है यह जो पाइपिंग लगी हुई है इसके साइड में छोटी-छोटी सिलाई लगानी सिलाई को ज्यादा बड़ा नहीं रखना है तो यहां पर में इसके सिलाई लगाऊंगी भाजू में मैं अंदर की शाइड में आदा इंच का मारजन रख रहीं देखिए यह जो बाजू का यह जो बाजू में मैंने कट लगाया है यह इसके बिल्कुल शेंटर में है इसी तरह से दूसरी बाजू को जोइंट करना है तो देखिए फ्रेंड्स यह मेरी एक बाजू लगकर कंपलीट हो गई है इसी तरह से दूसरी बाजू को भी दूसरी शाइड में जोइंट करना है तो देखिए मैंने दौनों वाजू को यहां पर दौनों शाइड में लगा दिया है अब मैं इसकी फिटिंग की सिलाई लगा के आपको दिखा रही है यहां पर यह जो आमने फिटिंग का निशान लगाया है इसी निशान के ऊपर सिलाई लगानी है यहां तक आपको शिलाई को एकदम शीदा रखना है फिर आपको यहां से बाजू कानाप करना है कि हमारी बाजू की मौरी कितनी है तो देखो यहां पर इस बलाउज की बाजू की मौरी है वो यहां पर 11 इंच है तो हम 11 का हाप करेंगे तो 5.5 आएगा तो देखो यहाँ पर 5.5 पर ही सिलाई लगानी है इस तरह से सिलाई को तिर्चा करके लगाना है यह जो मेरी फिटिंग वाली सिलाई है वो लगकर त्यार हो गई है इसी तरह से दूसरी साइड में भी इसी तरीका से सिलाई लगानी है देखिए यह वलाव जय है जो हमें 35 इंच का बना कर तयार करना था तो देखो यहाँ पर इसकी सिलाई एकदम परफेक्ट लगी है देखो यह साड़ी सत्रे पर इसकी सिलाई आ रही है अब हमें इसकी जो पेटी है उसको फिट करना है तो देखो यहाँ पर पीछे की साइड में मैंने चुननट लगाने का निशान लगाया है इस पर एक एक इंच की हम दोनों साइड में चुननट डाल देंगे तो देखिए पीछे की चुननटों को इस तरह से आपको शिलाई करनी है इस पर नीचे की साइड से थोड़ा ज्यादा लेना है और उपर की साइड से एकदम बराबर रखना है अब मैं इसकी जो चुननट है वो लगा रही है तो देखिए फ्रेंड्स इस ब्लाउज की परफेक्ट फिटिंग मैंने कर दिये अगर आपको सिलाई से सम्मंदित कोई भी समस्या आ रही है तो आप कमेंट में बताएं हम आपको स्टेप बाई स्टेप समझाएंगे और आप इस तरह के ब्लाउज की फिटिंग करके भी देखें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको अमारा ये वीडियो कैसा लगा और आप वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और चैनल को सस्क्राइब करना नहीं बूले थेंगे